Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं electrolyte analyser. So electrolyte analyser जो है हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है फ्रेंड्स। इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारी बॉडी के अंदर जो भी हमारा मेटाबॉलिज्म है, हमारी जो बॉडी की जो जो फ्लूइड्स हैं, ठीक है, वो जो हमारा एक इलेक्ट्रोलाइट होता है जो कैरी करता है प्लस और माइनस चार्जेस, ठीक है, आप उसे नेगेटिव और पॉजिटिव चार्जेस कह सकते हैं। तो ये जो चार्जेस क्या होते हैं, हमारी बॉडी की सेल्स को, ठीक है, हमारी बॉडी की सेल्स को मेंटेन करके रखती है, ठीक है। जब ये मेंटेन होता है, हमारा जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं हमारी बॉडी में, आयंस जो हैं वो अगर कम या ज़्यादा हुए, ठीक है, सपोज कीजिए कि आपकी बॉडी में पॉजिटिव चार्जेस बढ़ गए, आपके आपकी बॉडी के अंदर नेगेटिव चार्जेस कम हो गए हैं, तो इस केस में क्या होगा कि जो भी इलेक्ट्रोलाइट पॉजिटिव चार्जेस कैरी कर रहे हैं उनका अमाउंट आपकी बॉडी के सेल्स के अंदर बढ़ गए हैं, ठीक है। तो इसका कई सारे ऐसी कंडीशंस हो सकती हैं जिस कंडीशन में इसका लेवल इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो उसको मेज़र करने के लिए, उस लेवल को मेज़र करने के लिए हम Electrolyte analyser यूज़ करते हैं, ठीक है। सो हम पढ़ रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, एंड तक देखिएगा। इसमें हम दो मेथड भी बताएंगे आपको किस तरीके से करते हैं हम Electrolyte analyser. सो बेसिकली क्या है, आप लैब के अंदर जो मशीन यूज़ करते हैं Electrolyte analyser, ठीक है, अब तो काफ़ी एडवांस मशीन्स आ गई हैं जिसमें आप सैंपल डालो और वो रन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन पहले क्या मैनुअल लगाते थे, पहले जब हमारे पास ये Electrolyte analyser नहीं था, मशीन नहीं थी, तो हम पहले मैनुअल लगाते थे, ठीक है। अब तो बहुत ही एडवांस हो गई टेक्निक, तो अब इजीली हो जाता है। So electrolyte are positive या negative charge molecules called ions. So क्या है, जो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो कैरी करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, ठीक है, तो हम इसको आयंस कहते हैं। So that are found within the body cells and the extra cellular fluid including blood plasma. So क्या है, जो हमारे आयंस होते हैं बेसिकली बॉडी के सेल्स में एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर इंक्लूडिंग ब्लड प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। So electrolyte play multiple roles in the maintenance of body functions. So electrolytes बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन रोल करता है हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर, ठीक है। सो ये क्या करता है, ऑस्मोटिक प्रेशर को कंट्रोल करता है, ठीक है। सो हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है, ठीक है, उसके डिस्ट्रीब्यूशन इन दी बॉडी, तो उसके हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है उसका एक ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन करना होता है फ्लूइड को बॉडी के अंदर। सपोज कीजिए कि आपकी बॉडी के अंदर कोई फ्लूइड है, आप ले लीजिए, आप सोडियम ले लीजिए, पोटेशियम ले लीजिए, ठीक है, तो वो उस उसकी क्वांटिटी मेंटेन नहीं रहेगी। अगर बाय चांस किसी की क्वांटिटी बढ़ जाती है आपकी बॉडी के अंदर, तो क्या होगा कि ये किसी एबनॉर्मल कंडीशन में हो सकता है, कोई डिजीज़ कैरी की होगी आपने, या फिर आपने सोडियम की इंटेक ज़्यादा कर ली है, या फिर आपने बहुत ज़्यादा अमाउंट में ले लिया है, जिसकी वजह से ये चीज़ें हो रही है, ठीक है।
मेंटेन प्रॉपर बॉडी पीएच, तो क्या करता है हमारे इलेक्ट्रोलाइट हमारी बॉडी का पीएच मेंटेन करता है, ठीक है। जितने भी सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो हमारी बॉडी का पीएच मेंटेन करके रखते हैं। अगर उनकी वैल्यूज़ में कुछ अप डाउन होता है तो हमारी बॉडी का पीएच भी अप डाउन हो सकता है, ठीक है। Regulate the function of the heart and other muscles, तो ये क्या करता है इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, हमारी बॉडी के फंक्शन को रेगुलेट करता है, जो हार्ट का फंक्शन है उसको रेगुलेट करता है, और जो मसल्स है, ठीक है, उसकी, उसमें भी हेल्प करता है उनके फंक्शन में। हमारे बॉडी में, अ, इनका रोल है इलेक्ट्रोलाइट का। तो ये जो हमारी हार्ट की मसल्स होती हैं बेसिकली, और जो हार्ट की मसल्स होती हैं उनका जो, उनमें जो रोल होता है इलेक्ट्रोलाइट का, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इनकी इन्वॉल्वमेंट है। So assist in electron transfer reactions, so ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर रिएक्शन भी करते हैं इलेक्ट्रोलाइट। तो इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स भी ट्रांसफर कर सकते हैं हमारे मसल्स के या बॉडी के अंदर। So participate in enzymatic reaction, और ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट एंजाइमेटिक रिएक्शन में भी पार्टिसिपेट करते हैं। So some of the disorders associated with the electrolyte imbalance including, अगर आपकी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होता है तो क्या-क्या डिसऑर्डर्स एसोसिएट हो सकते हैं। सो फर्स्ट है हमारा congestive heart failure. Congestive heart failure का मतलब है कि आपकी जो है, तो मैंने आपको फंक्शंस में बताए हैं कि जो बेसिकली हार्ट का फंक्शन है वो भी रेगुलेट करता है। तो अगर हमारी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस इम्बैलेंस हो जाता है और कोई डिसऑर्डर होता है तो उस केस में क्या होता है, हार्ट पे भी इफेक्ट पड़ेगा और हार्ट फेलियर होने के चांसेस भी हो सकते हैं, ठीक है। So respiratory alkalosis occurs when blood pH falls above 7.35. So and acidosis occur when blood pH falls below 7.35. तो क्या है फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे दो चीजें हैं, एक तो एल्कलोसिस है और एक एसिडोसिस है। एल्कलोसिस मतलब एल्कलाइन नेचर, एसिडोसिस मतलब एसिडिक नेचर। सो एल्कलोसिस कब आकर होगा, जब ब्लड का पीएच फॉल होगा अबव 7.35 तो अल्कलाइन होगा, ठीक है। इस केस में क्या होगा, हमारी बॉडी का जो भी इलेक्ट्रोलाइट फंक्शन है वो ज़्यादा होगा या कम होगा, ठीक है। तो अगर ब्लड का पीएच बिलो होता है 7.35 तो एसिडोसिस होगा, मतलब हमारी बॉडी का पीएच मेंटेन नहीं है इस टाइम पे, ठीक है।
So diabetes insipidus, water losses by the kidney. अब इस केस में क्या होगा कि इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस में ये भी आता है कि जो डायबिटीज इम्पेडिस के इंसिपिडस के केसेस होते हैं उस केस में क्या होता है कि किडनी बहुत ज़्यादा वाटर लॉस करती है। So gastrointestinal and kidney disease. So friends, हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है इसके अंदर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल किडनी डिजीज़ होने के भी चांसेस हैं। तो सपोज कीजिए अगर डायबिटीज़ इंसिपिडस में वाटर लॉस हो रहे हैं तो इस पे किडनी पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, जिसकी वजह से गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल और किडनी डिजीज भी हो सकती हैं। So over dehydration and dehydration, over hydration and dehydration. Over hydration और डिहाइड्रेशन के केसेस कब हो सकते हैं? जब वाटर लॉस होने लगेगा, ठीक है। So when water loss is greater than intake, अगर आप जो पानी पी रहे हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा आपकी बॉडी से वो लॉस हो रहा है, तो इस केस में क्या होता है कि डिहाइड्रेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Because abnormal electrolyte level can result from और causes various disorders, their analysis is a key factor in patient diagnosis and treatment. So काफ़ी सारे जो हमारे एबनॉर्मल इलेक्ट्रोलाइट्स लेवल हैं वो कॉज करते हैं वेरियस डिसऑर्डर्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम Electrolyte analyser इसलिए करते हैं ताकि इन एबनॉर्मल कंडीशंस को हम आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। अगर आपकी बॉडी में जो चल रहा है वो आपको नहीं पता, ठीक है, अगर आपको कोई डिसऑर्डर होता है या फिर कुछ कोई बीमारी, कोई सिम्टम्स आते हैं, तो क्या होता है, आप टेस्ट करवाते हैं, तो टेस्ट से ही आपको पता चलता है कि आपकी बॉडी में क्या चल रहा है। तो इसलिए हम डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट करते हैं पेशेंट का, ठीक है। Electrolyte analyser measure these electrolyte in serum, plasma and urine. तो Electrolyte analyser तीन सैंपलों पे वर्क करता है। फर्स्ट हमारा सीरम, प्लाज्मा एंड यूरिन। हम ये तीन सैंपल से इलेक्ट्रोलाइट लगा सकते हैं, ठीक है। Electrolyte panel, electrolyte panel क्या है फ्रेंड्स? जो इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट हम कर रहे हैं बेसिकली उसके अंदर जो पैरामीटर्स हैं वो कौन-कौन से आते हैं। So electrolyte analyser measure electrolyte concentration in body fluids, typically whole blood, plasma, serum और यूरिन स्पेसिमेन। तो क्या है, जो इलेक्ट्रोलाइट है वो बेसिकली इलेक्ट्रोलाइट का कंसंट्रेशन मेजर कर रहा है बॉडी फ्लूइड्स की, ठीक है। इसके अंदर हम होल ब्लड भी लेते हैं, प्लाज्मा लेते हैं, सीरम लेते हैं, यूरिन स्पेसिमेन लेते हैं, ठीक है। Electrolytes typically measured by an electrolyte analyzer are called the electrolyte panel, which consist of sodium, potassium, chloride, bicarbonate. So ये इसके नेम लिखे हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। सोडियम को हम Na प्लस से रिप्रेजेंट करते हैं, पोटेशियम को K प्लस से, क्लोराइड को Cl प्लस से एंड बाइकार्बोनेट को HCO3 प्लस, ठीक है। तो यहाँ पर जो चार्जेस हैं आपको पॉजिटिव चार्जेस दिख रही होंगी, ठीक है। तो हम इनको किससे मेजर करते हैं? Electrolyte analyser से मेजर करते हैं। Calcium, the most abundant, uh, mineral in the body, is also measured by many electrolyte analyzer.
So friends, जो कैल्शियम है बेसिकली मोस्ट अबंडेंट मिनरल्स है, मतलब एक आपकी बॉडी के अंदर जो मिनरल्स चाहिए होते हैं, न्यूट्रिएंट्स चाहिए होती है, तो वो कैल्शियम पूरा कर सकता है, ठीक है। सो इसको मेजर करने के लिए हम Electrolyte analyser का यूज करते हैं। So the concentration of ionized calcium, total calcium और both can be measure in the same body fluid as electrolyte. So concentration of ionized calcium और टोटल कैल्शियम, तो ये क्या है, इन दोनों को मेजर करने के लिए Electrolyte analyser का यूज करते हैं। मेथड ऑफ इलेक्ट्रोलाइटिक एनालिसिस, तो इलेक्ट्रोलाइटिक एनालिसिस का मेथड कौन कौन सा है? फर्स्ट है Flame Emission photometry method, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में FEP भी कहते हैं, and then second is ion selective electrode. So flame emission photometry और Ion Selective electrode. So friends, ये दो मेथड्स हैं जिसके थ्रू हम ऑटो एनालाइजर परफॉर्म करते हैं, Electrolyte analyser, ठीक है। So first is flame emission photometry, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में FEP कहते हैं, ठीक है। So flame photometry can be use to measure sodium, potassium and lithium, ठीक है। तो फ्लेम फोटोमेट्री में हम क्या क्या मेजर कर सकते हैं? सोडियम, पोटेशियम एंड लिथियम, ठीक है। So this method is based on the fact that some metallic elements absorb thermal energy existing their electrons to a higher energy state. तो ये जो मेथड है बेसिकली इसमें क्या होता है कि मेटालिक एलिमेंट होता है जो एब्जॉर्ब करता है थर्मल एनर्जी को, ठीक है, और एग्जिस्टिंग करता है electrons to a higher energy state. So as the electrons return to the stable ground state, तो क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वापस क्या होते हैं, अपने ग्राउंड पे स्टेबल हो जाते हैं, स्टेट हो जाते हैं, ठीक है। So the they emits photons light at wavelength characteristic of the particulate element and at intensities proportional of the elements concentration. So क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ग्राउंड पर स्टेबल हुए हैं इलेक्ट्रॉन्स, वो वहाँ पे क्या होता है, इमिट फोटोन लाइट पड़ती है और वेवलेंथ कैरेक्टरिस्टिक वहाँ पर वेवलेंथ कैरेक्टरिस्टिक के थ्रू क्या होता है, जो पार्टिकुलेट एलिमेंट्स होते हैं वो क्या होता है, इंसिटीज प्रोपोर्शनल होता है एलिमेंट्स कंसंट्रेशन के, ठीक है। तो ये क्या करता है, यहाँ पर एक वर्क कर रहा है वेवलेंथ, तो ये किसके थ्रू हो रहा है, जो वेवलेंथ है बेसिकली क्या है कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारे ये कंसंट्रेशन के। So the concentration of the test solution is determined by the comparing its signal with that obtained for standard solution. तो क्या है, यहाँ पर एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन दिया हुआ रहता है, जिस जो क्या है एक कंसंट्रेशन टेस्ट का जो सॉल्यूशन है डिटरमाइन करने के लिए कंपेयर करते हैं सिग्नल को, और उसको किससे कंपेयर करेंगे, एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है हमारे पास, उससे कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम बना हुआ है, बहुत ही ईजी सा है, आप देख सकते हो। यहाँ पर ये जो है ये लेंस है, ये स्लिट है, ये फिल्टर है एंड फोटो डिटेक्टर है। फोटो डिटेक्टर क्या है कि ये है जो वेवलेंथ मेजर होती हैं, बेसिकली नैनोमीटर में मेजर होती हैं, ठीक है। सो ये ड्रेन दिया हुआ है आपका, यहाँ पे सैंपल है, सैंपल यहाँ से एब्जॉर्ब होता है अंदर, ठीक है। तो ये हमारा एरोसोल एंटर्स फ्लेम, फ्लेम के अंदर एरोसोल एंटर करता है और यहाँ से फ्यूल जाती है, यहाँ से एयर फ्रॉम कंप्रेसर, यहाँ से एयर कंप्रेसर है, यहाँ मिरर दिया हुआ है, ठीक है। सो ये जो है सिस्टम, ये बेसिकली Flame Emission photometry का डायग्राम है, ठीक है। So there is a different coloured filter for each analyte measure. तो डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे हम एनालाइज कर रहे हैं इलेक्ट्रोलाइट को डिफरेंट डिफरेंट कलर से डिनोट करते हैं। किस तरीके से आप देख सकते हो, the output of the photo detector is directly proportional to the concentration. जो आउटपुट है फोटो डिटेक्टर वो क्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंसंट्रेशन के, तो analyte being is measure. So sodium is yellow with a wavelength of about 590 nanometre. अगर आप सोडियम देखेंगे, ठीक है, सोडियम इलेक्ट्रोलाइट देखेंगे तो वो आपको येलो कलर में दिखेगा, डिफरेंट कलर्स होते हैं इसमें, ठीक है, येलो कलर में दिखेगा। इसका नैनोमीटर कितना है, 590 nanometre. Calcium is red with the wavelength of about 640 nanometer. Potassium is blue with a wavelength of about 490 nanometer and lithium is dark red with a wavelength of about seven, 710 nanometer, ठीक है। तो ये इनके नैनोमीटर मेजर किए हुए हैं, बेसिकली ये रेफरेंस है, ठीक है, इतने नैनोमीटर इनकी आ जाती है। So the output of the photo detector is directly proportional to the concentration of the analyte being measured, ठीक है। तो दी आउटपुट जो क्या हमारा फोटो डिटेक्टर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंसंट्रेशन के। सो एनालाइट बीइंग मेजर, जब हम उसे मेजर करते हैं तो हमारा जो Flame Emission photometry है बेसिकली इसी पे बेस्ड है कि जो फोटो डिटेक्टर है हमारा, फोटो डिटेक्टर क्या करता है, एक नैनोमीटर होता है, नैनोमीटर से हम मेजर करते हैं कि कौन सा कितना, कितनी किसकी वेवलेंथ है, ठीक है। सो कंसंट्रेशन क्या होता है, जो हमारा फोटो डिटेक्टर है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो जि-, जितना फोटो डिटेक्टर डिटेक्ट करेगा उतना ही उसका कंसंट्रेशन होगा। तो आप देख सकते हो जो पीएच लेवल होता है बेसिकली कब ज्यादा हो रहा है, कब हाई हो रहा है, कब लो हो रहा है, ठीक है। एंड हमारा second method is ion selective electrode. Ion selective electrode का प्रिंसिपल क्या है friends? So this method measure the voltage that develop between the inner and outer surface of an ion selective electrode. तो हमारा आयन सिलेक्टिव, सिलेक्टिव इलेक्ट्रोड के अंदर, जिसको हम ISE बोलते हैं, ISE short form में, इसमें क्या होता है कि आउटर और इनर सिलेक्टिव इलेक्ट्रोड्स होते हैं, ठीक है। तो इनकी वोल्टेज को मेजर किया जाता है कि आउटर एंड इनर सरफेस जो है सिलेक्टिव, सिलेक्टिव इलेक्ट्रोड्स के इलेक्ट्रोड से क्या वोल्टेज प्रोड्यूस कर रहे हैं।
So most electrolyte analyser use ISE methodology is which measurement of the ion activity in solution are made potentiometrically using an external reference electrode and ISE containing an internal reference electrode. तो क्या है फ्रेंड्स, जो इलेक्ट्रोलाइट है उसको मेज़र करने के लिए, उसकी कंसंट्रेशन को मेज़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं ISE method, ठीक है। सो Ion Selective electrode का मतलब ये है कि फ्रेंड्स, मान लीजिए कि आपने कोई सैंपल लिया हुआ है, ठीक है, उसमें क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, जब आप उसे एनालाइजर के अंदर डालते हैं, ठीक है, तो उसकी मूवमेंट जो है, कंसंट्रेशन जो है, वो किधर से ज़्यादा पास आउट हो रहा है, किधर से कम पास आउट हो रहा है, उसकी वेवलेंथ को मेजर करना एंड कितना नैनोमीटर है उसका सबको मेजर करना, is that हम किसके थ्रू कर सकते हैं, Electrolyte analyser के थ्रू कर सकते हैं। तो वो हमारे जो सेल्स हैं उसकी एक्टिविटी को मेजर करता है, ठीक है, वो किस तरह से एक्टिव कर रहे हैं, वो बहुत फास्ट एक्टिव कर रहे हैं, बहुत स्लो एक्टिव कर रहे हैं, या फिर कोई ऐसी बात है जिसकी वजह से वो वर्क ही नहीं कर रहे हैं किसी डिसऑर्डर की वजह से, ठीक है, तो हम उसको मेजर करते हैं Ion Selective electrode के अंदर। सो, इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा Electrolyte analyser है वो बेसिकली ISE method, method है। तो हमारा ISE method क्या है, Ion Selective electrode method. तो क्या है, इस एक्टिविटी के थ्रू क्या होता है कि पोटेंशियोमेट्रिकली यूजिंग एक्सटर्नल रेफरेंस, जो हमारा पेंट, जो पोटेंशियोमेट्रिकली है वो हमारा एक्सटर्नल रेफरेंस है और जो ISE containing है वो हमारा इंटरनल रेफरेंस है, ठीक है। So the external reference electrode and ISE are expose to the unknown sample solution. अब यहाँ पर दो रेफरेंस हैं, एक इंटरनल एक एक्सटर्नल, तो ये दोनों एक्सपोज होते हैं एक सैंपल सॉल्यूशन से, अननोन सैंपल सॉल्यूशन जो हमें नहीं पता कि उसकी क्या वैल्यू है क्या वैल्यू नहीं है, उसकी वैल्यू हायर है या लोअर है, उसमें कितने आयन्स है नहीं है, क्या प्रेजेंट है नहीं है। So and the potential of the sample solution is measure relative to the external reference. तो आप क्या करेंगे, जो हमारा पोटेंशियल सैंपल का जो पोटेंशियल है वो सॉल्यूशन के जो रिलेटिव एक्सटर्नल रेफरेंस है उससे मेजर करेंगे। So as the specific ion under electrode analysis are selectively bounded to the ISE. So हमारा जो स्पेसिफिक इलेक्ट्रोड होगा वो क्या करेगा, सिलेक्टिव बाउंडेड जो हमारा ISE है उससे क्या करेगा, बाउंड करेगा, ठीक है, electrode. So the internal reference electrode detect the potential differences between the internal filling solution and sample of potential between the external reference electrode. So यहाँ पर क्या है कि हम मेजर कर रहे हैं कि हमारा इंटरनल रेफरेंस इलेक्ट्रोड कितने डिफरेंट ऑफ एक्सटर्नल जो हमारा सॉल्यूशन है उसमें कितने सैंपल सॉल्यूशन फील कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, एक डायग्राम आपको दिखेगा स्क्रीन के ऊपर, आप उसको देख सकते हो कि जो हम ISE परफॉर्म कर रहे हैं बेसिकली किस तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। The ISE which is a function of the specific ions activity concentration is amplified the litre display in मिलो millimoles per litre. So क्या है यहाँ पर जो फंक्शन है बेसिकली ISE का, ये स्पेसिफिक एक्टिविटी कंसंट्रेशन के थ्रू फंक्शन करता है और एम्पलीफाई करता है, ठीक है, एम्पलीफाइड एंड लीटर्स डिस्प्ले करता है इन मिलीमोल्स पर लीटर, ठीक है। आप देखेंगे कि इसकी जो वैल्यू है वो आपकी रेफरेंस वैल्यू शो करेगी। So the ISE system is calibrated with solution containing non concentration of analytes. So so friends, जब भी आप ISE सिस्टम चलाते हैं तो सबसे पहले कैलिब्रेट करते हैं नॉन सैंपल से, ठीक है। So the concentration of the unknown solution is derived by comparing its potential with that a solution is non concentration. तो फ्रेंड्स, आपने लैब में वर्क किया होगा, आपने देखा होगा कि आप हमेशा एक नॉन सैंपल को और अननोन अननोन सैंपल को ज़रूर कंपेयर करते हैं। जब आप कैलिब्रेशन करते हैं मशीन की, तो सबसे पहले आप नॉन सैंपल चलाते हैं कि उसकी कैलिब्रेशन क्या आ रही है, उसकी वैल्यू क्या आ रही है, ठीक है। तभी आपको पता चलता है कि हमारा जो है सिस्टम सही वर्क कर रहा है। अगर आप डायरेक्टली ही अननोन सैंपल चला देते हैं मशीन के ऊपर तो आप नहीं पता कर सकते कि उसकी वैल्यू क्या थी और उसकी वैल्यू क्या आ रही है, क्या मशीन सही रेटिंग दे रही है या नहीं दे रही है। तो एक नॉन सॉल्यूशन को और अननोन सॉल्यूशन को कंपेयर करना बहुत ज़रूरी होता है। Sample can be diluted before analysis indirect method और analysed without dilution direct method. So sample को हम डाइल्यूट करते हैं इनडायरेक्ट मेथड से और एनालाइज करते हैं विदाउट डाइल्यूशन डायरेक्ट मेथड से। तो यहाँ पर दो मेथड परफॉर्म कर रहे हैं हम इसके अंदर, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट मेथड। एक में डाइल्यूशन डाल रहे हैं, एक में डाइल्यूशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है, without dilution. So different type of ISEs provide measurement of specific analytes. So different types के ISE जो है हमारा Ion Selective electrode है वो प्रोवाइड करते हैं मेजरमेंट्स, ठीक है। So the sodium sensitive electrode is made of glass specifically formulated to provide high sensitivity for sodium. So sodium जो है माइनस प्लस जो है हमारा सेंसिटिव इलेक्ट्रोड जो है वो ग्लास स्पेसिफिकली फॉर्मुलेटेड से प्रोवाइडेड है, जो कि है हाई सेंसिटिविटी सिलेक्टिविटी, ठीक है, बहुत ही हाई सिलेक्टिविटी होता है हमारा सोडियम के लिए। सो क्लोराइड के लिए सेंसिटिव इलेक्ट्रोड क्या करते हैं, liquid membrane containing quaternary amines which are selective for chloride ion. So PCV support, इसमें भी पीवीसी सपोर्ट होता है। तो क्या होता है फ्रेंड्स, ये जो इलेक्ट्रोड्स हैं बेसिकली ये ISE जो मेथड है इनमें ये इलेक्ट्रोड्स लगे होते हैं। अगर वो सोडियम है, इलेक्ट्रोड सोडियम के लिए है कि स्पेसिफिक है कि जो भी सोडियम आयंस होंगे वो जाकर उस इलेक्ट्रोड्स पे स्टिकी हो जाएंगे, और जो हमारे क्लोराइड सॉल्यूशन है वो उस वाले इलेक्ट्रोड पे जाके स्टिकी हो जाएंगे। तो ये सिलेक्टिव इलेक्ट्रोड्स हैं, ठीक है। So a calcium ISE use an ion selective calcium sensor so that consists of either a natural membrane PVC impregnate with the uncharged calcium selective organic molecules. So क्या है जो हमारा कैल्शियम ISE है, इसके यूजेस क्या हैं? जो आयन सिलेक्टिव कैल्शियम सेंसर है वो कंसिस्ट करते हैं natural membrane PVC impregnate with uncharged calcium selective organic molecules. So dissolve in a plasticizer और negatively charge membrane PVC impregnate with an organophosphate. So friends क्या होता है, ये जो सिलेक्टिव ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं वो डिसॉल्व होते हैं प्लास्टिसाइजर में, और जो नेगेटिवली चार्जेस होते हैं मेम्ब्रेन पीवीसी के प्रेग्नेंट, तो ये क्या होते हैं, ऑर्गेनो फॉस्फेट, ठीक है, ऑर्गेनोफॉस्फेट के साथ इम्प्रेग्नेंट होते हैं। सो फ्रेंड्स ये क्या होता है, जो बेसिकली क्या है, हमारा जो कैल्शियम ISE है, तो हमारे इसमें जो सिलेक्टिव कैल्शियम सेंसर्स होते हैं, तो ये सेंसर्स क्या करते हैं कि आपने Electrolyte पढ़ा होगा, जो Electrolyte मैंने आपको बताया था, मैं कई वीडियो ही बनी हुई Electrolyte के लिए, तो इसमें क्या होता है कि जो चार्जेस होते हैं वो क्या होते हैं कि वो सेंसर है उसको मेजर करते हैं कि आपकी सेल्स के अंदर इतनी मात्रा में सोडियम है, इतनी मात्रा में पोटेशियम है, इतनी मात्रा में कैल्शियम है, ठीक है। सो इसको मेजर करने के लिए Electrolyte analyser का यूज किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में सोडियम काफी ज्यादा है, पोटेशियम का लेवल कम है और हमारा लिथियम उसका लेवल काफी हाई हो रहा है, तो जरूर हमारी बॉडी में कुछ एबनॉर्मल है, ठीक है, हमारी बॉडी में कुछ डिसफंक्शन हो रहा है जिसकी वजह से इनकी वैल्यूज जो है वो इंक्रीज हो रही है। सो Electrolyte analyser के अंदर जो भी हमने अभी पढ़ा है उसके बारे में, उसके मेथड पढ़े हैं। सो फ्रेंड्स जो ये मेथड है बेसिकली जब आप प्रैक्टिकली करते हैं परफॉर्म, तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा ईजी हो जाता है, क्योंकि आपको पता चल जाता है आप किस तरीके से उस पर फंक्शन कर रहे हैं, किस तरीके से कैलिब्रेशन कर रहे हैं, किस तरीके से आप उसमें मेजर कर रहे हैं, किस तरीके से आप नैनोमीटर को मेजर कर रहे हैं उसके अंदर, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कलर। तो इससे क्या होता है कि आपको और भी ज़्यादा नॉलेज जाती है प्रैक्टिकली में, ठीक है। सो फ्रेंड्स अगर Electrolyte analyser के अंदर कोई क्वेश्चन है आपका तो comment box में पूछ सकते हैं। बहुत ही ईजी, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आप और भी लेंथी करके इसको पढ़ सकते हैं, इसकी थ्योरी और भी ज़्यादा लेंथी हो सकती है। सो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.